है लो गाइज वल्कम बैक माई चैनल मैं हूँ आर्थी आप सबका स्वागत करती लो अपने चैनल में आज मैं बनाने जारें उत्रा खंडी के शब्ची मेरी सब्सुर्जी आ रखे हैं और उन्होंने बोला है कि आज बनाओ इस्पेशल मूले की थिचोडी तो मैं मूले की थ इसके साथ में यह रapम आलमीक्स करने जारहे हु जाए हूं चेट पिर स्टार्ट करता हैं इसको बनाना चल्या करद्कि यह रख दें ही साब जबा प्रशाज को बनाने जा रही हूं मुल्मे की थीचोडी है चरी आप मैं मूली को सिल्वटे में थीच तूँ चरी आप यह दिखाना जरू अजिए आप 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हमने मूला बारीक बारीक थीज़ दिया है इसमें आलू को खैर नहीं डलते हैं लेकि मेरे बीबी को आलू पसंद है इसमें इसलिए मैं आलू डाल देती हूं अब आम इसमें लसन करेंगे इसमें टेस्टा पर लसन करेंगें कर दूर गालू आटेस्टा इसमें . तो केस्ट और अच्छा जाता है जादिया हुआ सबकते है ये लसन अद्रेका केस्ट मन्चुका है अब इसको निका देंगे मूले के तीजो लिया अच्छा स्वापित है तुगाई के मूले मैंने बारी बारी थीज दिये सबटे में जलिए अब हम इसमें प्याज ताके जलिए अब हम इसमें प्याज ताके जलिए प्याज वी तुमाटों ने निकाज दिये इसमें प्याज शौन करते लिए इसमें तेल दालोंगी तरसो के तेल में अच्छा टेस्ट दाता है इसका गाइस तेल गरम हो चुका है अब इसमें सबसे पहले थोड़ी सी हींग डालती हूं यह उत्रा खंडी तड़का जख्या इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है अब हम डालेंगे प्यांच प्यांच अच्छा बंगें तेल रर्ला हुआज से प्यास क्र॥क कार सबस्टी तेल प्यास के थोड़ी कर्ष़ी तोड़ी तेल रही कर्शाद को डु़ी थोड़ी तेल झाल झाल शुल जो बदाख का जाधा शुल नाधा को ने भीजी एक जाधा जो आधात प्रशु आधान सुफॉ एक तो पर भादाव में नेख सो, म्यंट मुच्छ जाधा का जाधान शुछ स्थम्दश के ने ने तो दासने हमचा के जो बाहता है और भादा आधा तेसे मुच्छ नमक दालेंगे, और इसके मेल, से अल्दी, अपबनेया, अपबाने तेट, लिए नमक दालेंगे, तेट भज़्साब इसने हाले, अब इसने हें देज भूली लेवड आलेंगे, अच्छी तरफ से निक्स कर लें लेक। जाज ये थोड़ी देन हम इसको आसी रख देंगे। अच्छी पांच मिनट हो चुके हैं अब देखते हैं पक चुका होगा अब इसमें हम पानी आट करेंगे। अच्छी आट करेंगे अब इसमें पानी आट करेंगे। चलिए आवा में पानी आट करते हैं आट करेंगे। अब देखते ही थोड़ी देर और शुका हम पानी आट करेंगे। मूले की थीचोडी के साथ चावल और यह है हमारे गाउं की ककड़ी बहुत एस्ची होती है चलिए तो फिर इसको हम काटते हैं गाइस देखिए मैंने यह तुरह खंड की ककड़ी काटी है खाने में बहुत टेस्ट आता है अब हम इसने काला नमक दाले है हमने काला नमक दाल लिया है अब यह थाने की लिए तैया है गाइस यह पक चुकी है देखिए मूली की थिचोडी बन चुकी है गाइस मैंने प्लेट में सर्फ कर दिया है देखिए गाउं की मूली की थिचोडी और हरा हरा ककड़ी गाउं की ककड़ी गाउं की ककड़ी हरी हरी और तैयार है गलिस्स रखंडी खाना तो गाइस मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजू शेयर कीजू अच्छी करना तो ना भूलना जल्दी मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो के साथ आप किस बाबाई